हेलो बच्चो स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में आज हम बात करेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम की ठीक है यानि डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में बात करेंगे फुल डिटेजल से लेके चल रहे हैं लाइफ प्रोसेस ध्यान से सुनते जाइएगा अगर मैं डाइजीतिव सिस्टम की बात करूं बेटा तो डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है actual में जहां से क्राइजेस्टिव सिस्टम के दो पार्ट होते हैं पहले पार का नाम है elementary canal और दूसरे पार्ट का नाम है digestive gland क्या बोलेंगे पहले का नाम elementary canal और दूसरे वाले का नाम क्या है digestive gland अगर मैं बेटा elementary canal की बात करूं तो elementary canal mouth to anus होती है जहां से food जाता है और जहां से waste product बाहर होता है ठीक है यहां से लेके एनस तक की जो length है वो बेटा 32 feet की है कितना 32 feet अगर मैं 32 feet की बात करूं तो approximately 9 meter की आती है 9 meter समझ रहे हो बहुत बड़ी length होती है ठीक है आपने देखा होगा रास्ते में कभी road पे गए होगे तो देखे होंगे कुत्ते रास्ते में जब मर जाते हैं तो उसकी आप निकल जाती है पुरी road पे फैली रहती है barrier की तरह फैली रहती है ठीक है एक्चुलन बेटा हो इस्मॉल इंडेस्टाइन लार्ज इंडेस्टाइन होता है ठीक है अगर मैं बात करूं क्या पढ़ना है एलमेंटरी के नाल में हमें oral cavity पढ़नी है oral cavity के बाद pharynx पढ़ना है फैरिंग्स के बाद हमारा इस्टमक पढ़ना है इस्टमक के बाद small in the star in large in the time and a अगर मैं ग्लेंड की बात करूं तो ग्लेंड में कौन कोना आएगी स्लैबरी ग्लेंट गैस्टिक ग्लेंट लीवर एंड गॉल ब्लेडर पैंक्रियाज इंडेस्टाइनल ग्लेंट ठीक है अब अगर मैं आपको फिगर के बेस्ट पे समझाने की कोशिस करूं तुझरा इस फिगर पे देखिएगा बेटा आपको यहां पे ओरल पार्ठ होते हैं कारडियक फंड एंड पाइलोरी ठीक हंडस भी बोलते हैं अब उसके नीचे जैसे ही आये बेटा यहां पे हमें स्मौ्ड इंडस्टाइन देखने को मिलती है जो स्मौ्ड इंडस्टाइन है ना एक कमपेयर टू लार्ज देश्टाइन में ज्यादा बोल दिये हैं जबकि जो सबसे लंबी इंडेस्टाइन कौन है इसमाल इंडेस्टाइन ठीक अगर मैं स्माल इंडेस्टाइन की बात करूं बेटा तो स्माल इंडेस्टाइन तीन पार्ट में डिवीजन करेगी पहला है डेडूनम दूसरा जेजूनम और तीसरा इलियम ठीक डेडूनम, जेजूनम, इलियम, अब उसके बाद जैसे ही आएंगे बेटा, स्मॉल इंडेस्टाइन के बाद, तो यहां पे लार्ज इंडेस्टाइन के जेस्ट पहले आपको एक टर मिलेगा, जिसका नाम है एपेंडिक्स, एपेंडिक्स देखते होंगे, कभी-कभी किसी का बढ़ जाता है, तो पेट में बहुत जादे दर्द होने लगता है, ठीक है, अपेंडिक्स बढ़ता कब है बेटा, जब आप जादा ही मसाले और ओयल वाली चीज़ खाना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है, जैसे अगर जादे ओयल और मसाला खाएंगे ना, तब अपेंडि होना होगा कि जिस चीज़ों की बॉड़ी में जरुवत नहीं होती है, कुछ दिनों के बाद, यानि कुछ सालों के बाद, एवोलूशन में ओचीज गायब हो जाती है, तो अपेंडिस्क हमारे इंडिस्टाइन का एक पार्ट है, जो अभी तक है, लेकिन इसका अभी भी को होते हुए एनस से बाहर निकल जाता है, अगर मैं रेक्टम की बात करूँ तो रेक्टम में आपको एक डिजीज में बताऊंगा, लेकिन अभी मैं ये औरल आल समझा रहा हूँ, अगर इतना आपको समझ में आया, तो मैं एक-एक टॉपिक उठा के लेके चलता हूँ, ठीक देखिए, अगर मैं बात करूँ माउथ की, सबसे पहले आया माउथ, माउथ को हम औरल कैविटी भी बोल सकते हैं, बक्तल कैविटी भी बोल सकते हैं, जो आपका माउथ है, इसको औरल कैविटी भी बोलेंगे और बक्तल कैविटी बोलेंगे, सबसे पहले माउथ से ही स्ट तीन है, तीन पेर में रहती हैं, तीन हो, कौन कौन सी है, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, इसमें है पैरटाइड, पैरटीड जो होती है, इस सबसे लारजेस्ट होती है, सबसे लारजेस्ट ग्लेंड में आपको देखने को मिलेगी, किसकी सलाइवरी ग्लेंड का सबसे कन बनाने के लिए कौन बनाती ये ऐता था थिक कर शांत में जहर बनाने के लिए यूज होता है अच्छा में और एक थी फीकर सब्सक्रा चीज है इसे आप से बोलो बेटा कि कि आप परड़े डेढ़ लीटर स्लाइवा बनाते हैं मिस लार जो आपके माउथ में बनता है वो डेढ़ लीटर लार परड़े बनता है अब ऐसा नहीं कि बॉटल लेके लाओ भाज में भरता ही हूं पूरा भर दो एक डेढ़ लीटर ठीक है ऐसा मत करिएगा अच्छा एक और आपने देखा होगा जो छोटे बच्चे होते ना बेटा छोटे बच्चों में क्या होता है सबसे अधिक लार बनता है यानि सलाइवा सबसे अधिक बनता है अब रीजन क्या है जो सलाइवा होता है ना एक बैक्टिरिया को किल करता है यानि इसमें कई सारे आपको खाने की कोशिस करते हैं उनको लगता है कि मैं दुनिया में खाने के लिए आया हूं और उनको कुछ नहीं दिखता है सिर्फ उनको यहीं दिखता है कि मैं यहां पर दुनिया में खाने के लिए आया हूं ठीक है तो बच्चे कुछ भी खाने के लिए रेडी रहते हैं इसलिए कभी भी बच्चों को जब आप गोद में लेते हैं देखते होंगे भीगो देते हैं ठीक है उलार इसलिए बनता है क्योंकि उसके अंदर एंजाइम जादा हो और ताकि बच्चे बीमार ना हो अगया समझ में ठीक है दूसरी चीज में बात करूं बेटा कुछ एंजाइम का नाम है टाइलीन और तीसरे का नाम डिश्टे है चौथे का नाम म्यूकस ठीक है आपको चार टाइप के एंजाइम देखने को मिलेंगे जड़ा एक बार देखिएगा बेटा अच्छा अब जो लाइसो जाइम होता है न एक जीवान लौनासी होता है मिन्स अगर बैक्टिरिया आपके माउथ में आ गया तो उसको किल करने में हेलीओ पर एगा मतलब किल देखिए ठीक है कौन lysozyme enzyme कहा present होता है आपके mouth में present होता है दूसरी चीज मैं Tylene की बात करो तो Tylene जो होता है औरzustage रोनों एक ऐसे enzyme है जो बेटा आपके mouth में सबसे पहले suggestion start किया कि सेज का sisterDcheck का под pand songs का मतलब क्या है जैसे आफने कभी आप खायो गया रोटी जब आप ऊपाते हैं तो देखते होंगły रोटी को बनाने के लिए क्या किया जाता है पहले आंटे को चाल लिए जाता है जो चला हुआ पार्ट है जो आपको मेदे को अगर जो आप गाए है और होता है sûr मंडगनी चोकर उसमें होता है स्टार्च हम क्या करते हैं उसको गाय को दे देते हैं जो बचा हुआ पाइट है मैदा है मैदे को आप इतनी जल्दी डाइजेस्ट नहीं कर सकते हैं ठीक है आपको मैं 2-3 रोटी दे दू मैदे का तो आप नहीं खा सकते लेकिन अगर आपको 4-5 रोटी बिना चोकर हटाए दे दो ना तब भी आप खालेंगे क्योंकि मीठा होगा और उसके अंदर स्टार्च होता है और स्टार्च का डाइजेस्टन हमारे माउच से टॉलीन और डाइस्टेज इंजाइम करते हैं इतना समझवा गया अब फूड आगे जाएगा बेटा तो म्यूकस आ क्या बनादेगा बो बनाता क्या बनाता वेटा बोल कौन बनाता है बोल सके erste में मूकस जो होता है फूड को चिपचिपा बना देता है ज्याद रखियागा अगर आपसे म्यूकस के बारे में पूछा जाया तो म्यूकस फूड को चिपचिपा बनाने में हेल्फ करेगा कितना समझ मैं आपको माउट के बारे में माउट से तीन टाइप के एंजाइन निकलते हैं जल्दी बेटा स्कीन सॉट लो अब देखिएगा अगर मैं बात करूं यहां पर बेटा अगला माउट हो गया माउट के बाद आता एसोफेगस ओसोफेगस में जो फूड होता है इसका कोई डाइजेशन नहीं होता यानि ओसोफेगस बॉड़ी का यानि digestion system का एक ऐसा पाइट है जहाँ पे digestion नहीं होता है इसका काम होता है यहाँ पर आपको दिखाया गया कि नो digestion, यहाँ पर कोई digestion नहीं होता लेकिन यहाँ पे geben का मतलब है कि किसी चीज़ को धक्का मारके पहुंचाना जैसी छाना खा रहे हो छाना को क्या होगा जो है वो जब यहां से मोज से नीचे जाता है तो ऐसा थोड़ी है कि डारेक्ट ऊपर से गिरा भाई नीचे एशिड में ऐसा नहीं गिरता है ठीक हो क्या होता है कि जैसे फूड आपने लिया धीरे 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 कर्मान कुंचन की तरह से यानी पेरिस्टेलेसिस का मतलब हो और पूड को धक्का मार के पहुंचाना तो जो फूड होता है पेरिस्टेलेसिस किस प्रोसेस में देखने कहां पर देखने को मिलती है ओसुफेगस में यानी फूड डारेक्ट नहीं जाता है नहीं बाई गिरा मेरा खाना आपढाशा अच्छा अगर मैं ऐसुफेगस की ब अगर मैं बात करूँ जो आपके फूर्ड था जो आपने खाना खाया था वो फूर्ड फॉर्म में था जब बिटा गया माउस से नीचे आपbank जैसे माउस से नीचे जाएगा बोलस फॉर्ट यह पॉइंट याद रखिएगा कौन सा फॉन बोलस फॉर्म में जैसे आपने खाना खाया जो माउस में फूर्ट था वो सलाइवा के थूर मिक्स हुआ सलाइवा मिक्स होने के बाद जैसे हो नीचे जाया अब उसका नाम हो गया बोलस यानि फूड को बोलस में करता है अगया समझ में अगर मैं बात करूं बेटा ओसो फेगस की तो फेगस में वस इतना ही चीज आपको पढ़ना है उसके बाद आता है इस्टमक के बारे में थोड बड़ी बड़ा पार्ट है आपको इन तीन के बारे में डिटिल से पढ़ना है कार्डियक फंडिक एंड पाइलोरी ठीक है अगर आपको इतना समझ में आ गया हो तो मैं आगे बढ़ूं जल्दी केटा जल्दी जल्दी देखिए अब मैं बात करूं सबसे उपर वाला पार्ट होता यहां ठीक है यहां सबसे अपर पार्ट मैंने बोल दिया दूसरा चीज इसके अंदर बेटा यह सील का फॉर्मिशन होता है किस चीज का यह सील ठीक है किस चीज का यह सील का फॉर्मिशन होगा दूसरी चीज ए बेटा यह सील है तो एसीड है तो किल्द बैक्टिरिया बैक्टिरिया को मारने में हल्फ करेंगा तीसरा चीज और क्य Excellent अग객 समझ में अच्छा अगर मैं funding की बात करूं वेका तो ये second वाला part आपको funding देखने को मिलेगा यानि फंडस, फंडस को अगर मैं बोलूँ तो फंडस स्टोर आफ फूड है, यहां पर क्या होगा, स्टोर आफ फूड होगा, फूड का स्टोरेज होती है, बेटा एप्रॉक्स फूड चार घंटे तक रहता है, कितने घंटे तक, चार घंटे तक फूड यहां पर स्टोर रह लेकिन जब आपको भूख लगती है तो यही फंडिक में बीटा आपको एक काटी नुमा संरचना देखनी को मिलती है इसको हम रूसी बोलते हैं क्या बोलेंगे रूसी क्या हो बीटा एक्षौल में जब आपको भूख लगती है तो चुभन से महसूस कराता है यह आपके इतना समझ मागया इसके बाद अगर मैं बात करूं पाइलोरिक की तो जो पाइलोरिक होता है बेटा पाइलोरिक में हम देखने को मिलती हमें गैस्टिक जूस क्या देखने को मिलती है सर गैस्टिक जूस अब गैस्टिक जूस दो टाइप के होते हैं एक पैपसीन है और एक र देखेगा यानि मिल्क से कर्ड में अगर कोई चीज कनवर्ड हो रही है तो कौन करा रहा है रिनीन करा रही है लेकिन अगर मैं आप से बोलूं सर जो आपने प्रोटीन खाया है प्रोटीन से प्रोटीन से किसमें प्रोटीन में कनवर्ड होने के लिए कौन सा एंजाइम काम कर रहा है प्रोटीन को प्रोटीन में कनवर्ड करता है ये आपको क्याूंत सुस्टम के स्टमक पर्ट में देखने को मिल डेगा और स्टमक के पाइलोरी आपने देखा अगा मैं ने बताया बेटा जो आप ने खाना खाया वा फुर था। जैसरी माउस से नीचे आया अब बोलस फॉरम में आ गया! अब जिसी 되어 पैलोरी के अंदर गया अब पाइंड बना जैसे मानलो कभी न क्हाना खाये कि खाना खाय पड़े हो अब खाना क्या हो निगले निकले से पहले निकाल दिये तो कैसा रहेगा बोलस फॉर्म में लेकिन जब आपको मेटिंग होती है क्या होती है omitting हो गई खाना खा के उसके बाद हो किस फार्म में है काइन फार्म में प्रिजेंट है किस फार्म काइन याद आया ठीक है एक टोटल आपका digestion system का पहला lecture complete हुआ यहां तक एक बार note करेंगे मिलेंगे हमने अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा और सेयर ज़रूर करिए थैंक्यों